Dainik Gurujyoti Patrika. Jalore जिले के उपखंड आहोर संवाददाता अमृत सिंह राजपूत के अनुसार चक्रवाती तूफान Biparjoy का असर गुजरात के बाद Jalore जिले सहित आहोर उपखंड क्षेत्र में भी देखने को मिल रहा है। आहोर उपखंड क्षेत्र में करीब 2-3 दिनों से ही रुक रुक कर तेज हवाओं के साथ हल्की बारिश हो रही है। इधर स्थानीय प्रशासन ने कच्ची बस्तियों में रहने वाले लोगों को स्थानीय विद्यालय एवं सुरक्षित स्थानों में शिफ्ट किया है। तूफान के साथ भारी बारिश के चलते दिन रात तेज हवाओं के चलने से कई जगह पर पुराने मकान एवं पेड़ उखड़ कर गिर गए हैं। शहर के साथ कई गांवों में विद्युत पोल भी गिरने से विद्युत विभाग की विद्युत आपूर्ति बंद करनी पड़ी। स्थानीय प्रशासन ने बताया कि कोई जनहानि न हो, इसलिए तेज हवाओं के चलते बिजली को बंद कर दिया गया है। आपको बता दें कि Biparjoy तूफान के 2 दिन पहले गुजरात से टकराने के बाद शुक्रवार देर रात से इसका असर Rajasthan में दिखना शुरू हो गया था। गुजरात बॉर्डर से सटे सिरोही के माउंट आबू, Jalore के सांचौर और बाड़मेर के चौहटन समेत आसपास के इलाकों में शुक्रवार देर रात से ही आंधी के साथ मूसलाधार बारिश का दौर जारी है। हालात ये है कि बाड़मेर के रेगिस्तानी इलाके कॉलोनियां पूरी तरह से डूब गई हैं। जिले के कई गांवों में बिजली सप्लाई को बंद कर रखा है। कॉलोनियों में पानी के नाले बहने लगे हैं। Biparjoy का प्रभाव Jalore के सांचौर में भी है, जहां पिछले 2 दिन से ना सब्जी मिल रही है और ना ही फल। बड़ी मुश्किल से यहां के लोगों को दिन में दूध सप्लाई किया जा रहा है। इसके अलावा आसपास के गांवों में ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी भी टूट गई है। Jalore जिले के आहोर उपखंड से संवाददाता अमृत सिंह राजपूत की रिपोर्ट।
आप किस कॉलोनी से हो?
हनुमान कॉलोनी।
कैसा हालात वहाँ के?
वहाँ पानी बहुत भर चुका हुआ है, पानी भरा चुका है, बर्तन वगैरह सब कुछ फंस ले गए।
प्रशासन ने अब यहाँ आपके ठहराव किया है, यहाँ की स्थिति कैसी है?
यहाँ पर अच्छा है, यहाँ पर खाना वगैरह टाइम टाइम आ जाता है।
जी जी जी।
आप मारे गरीब किया बेटा ने पानी फुल भरवाना पाल को मने लावे नटे स्कूल में भेड़े।
आप किस कॉलोनी में रहते थे?
रबारी सतरावास।
रबारी सातरावास में सापड़ा है, झुपड़ा बहुत है, हांग टणी जन का पड़िया पा नीचे ना सब भिगाड़ा पा है।
हैंग हमन बीजा सब तनी
हांग छोरा टाबर वाली सरकार की गाड़ी आई थी बेटा दी पुनः लावत के स्कूल में लावत बेटा भी अटे बैठता अटे तो कोई तकलीफ नहीं है, ज्यादा पानी आई तो बेहतर जाई पा सामान सब पियो पा खावा पीवा मारा हाथ भीनो पा सब पियो पा।
बिल्कुल, हम ताज़ा हालात बताना चाहेंगे अंदर किस तरह से ठहराव किया गया है यहाँ प्रशासन द्वारा, आहोर प्रशासन द्वारा, SDM साहब, जिला कलेक्टर आदेशों की पालना पे यहाँ से लोगों का ठहराव किया गया राजकीय महाविद्यालय आहोर में। ये देख सकते हैं किस तरह के हालात हैं इनके। गरीब पीड़ित परिवार हैं जो यहाँ ठहराव किया गया इनका। इनके कच्चे मकान भी डर चुके हैं। ये वर्तमान महाविद्यालय के पीछे के बैकग्राउंड मैदान के हालात है, देख लीजिए किस तरह से पानी भराव है पूरा तरह से। आपको दिख रहा है नेशनल हाईवे 325 और ये है आहोर का तालाब जो लगभग आप देख सकते हैं किस तरह से पानी का वेग बह रहा है।
आहोर में क्या हालात है?
आहोर में बाढ़ जैसे हालात है। मैं धन्यवाद देना चाहूँगा आहोर के सरपंच साहब का, जिन्होंने यहाँ का पानी खुलवाया और ये पानी सीधा कॉलोनी से बाहर जा रहा है। बाकी कॉलोनी में इतनी हालत खराब है कि लोगों के घर भी गिरने की संभावना है।
लगभग यहाँ बारिश 72 घंटे से बरस रही है, इसको लेकर आपका क्या कहना है?
अब यहाँ पे तो हालात पूरे पूरे के पूरे खराब हो चुके हैं, बेकाबू हो गए हैं। पता नहीं प्रशासन कहाँ है। मैंने सिर्फ और सिर्फ सरपंच और वार्ड पंच को देखा है, बाकी पूरा प्रशासन गायब है। पूरा प्रशासन कहाँ है?
प्रशासन बड़े बड़े दावे करती है कि अलर्ट मोड पर है, लेकिन क्या
पहली बार तो प्रशासन के यहाँ जैसे भी कम से कम दो चार जैसे भी होने चाहिए, कम से कम एक जैसे भी सरपंच, अकेला व्यक्ति सरपंच और एक दो वार्ड पंच है, वो साथ में लेकर पूरे गांव के पानी खाली करवा रहे हैं, तो बाकी प्रशासन कहाँ है?
और हालात गांव के कैसे और भी और में किस तरह से आप?
अगर ऐसी स्थिति रही ना तो गांव के हालात और भी बिगड़ सकते।
जी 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 जी
मेरा नाम प्रवीण कुमार है, मेरे फादर का नाम भंवरदास जी है। ये पूरा देखो इस तरीके का पूरा ये बाग हो चुका है। यहाँ पे ये लबालब भर चुका है।
बिल्कुल।
ये जो नाला था आगे, ये इस साइड का पानी का जो निकासी नाला था, ये हमारे सुजाराम सरपंच ने और यहाँ के सरकारी सभी अधिकारियों ने मिलके ये नाले को बंद कर दिया है।
जी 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 जी
ये बेच दिया है। जो एक बूटाराम छिपा है उनको बेच दिया है।
जी
ज़्यादा उनके बारे में जानकारी नहीं है, लेकिन पैसों के बलबूते पे इन लोगों ने पूरे हमारे इस पानी के बहाव को करोड़ों रुपए में सौदा करके बेच दिया है।
हाँ बिल्कुल।
और इस तरीके से हमारी पूरी हनुमान कॉलोनी का भराव हो चुका है।
जी जी जी
लोगों के घर में पानी गया है और लोगों के मतलब खाने तक के वांदे हो गए।
जी जी
इस पानी के छल्ली का तेज बहाव सीधा हनुमान कॉलोनी में घुस रहा है और आगे ये निकासी बंद कर रखे है और सुजाराम यहाँ से गायब है।
जी
कई हम दो बार उनके घर पे जाके आ चुके हैं, लेकिन सुजाराम नहीं मिल रहे, फोन भी बंद है। और हम SDM साहब के पास भी गए थे सुबह, लेकिन कोई सुनवाई नहीं है।
जी
वो तो कह रहे कि स्कूलों में जाके रुक जाओ। जब स्कूलों में जाने रुकना होता तो घर किस लिए बनाए फिर हमने? हाँ, पानी का निकास रोक के हमको बोलते हैं कि स्कूलों में जाकर रुको। ये तो हमारे साथ सरासर एक
बिल्कुल। ये प्रशासन की बड़ी लापरवाही कहे तो कोई अतिशयोक्ति वाली बात नहीं है, क्योंकि आहोर के इस तरह के हालात है और प्रशासन हाथ खड़े कर दे तो इसमें क्या दोहराई वाली बात रहेगी।
और
प्रशासन कह रही है कि हम 24 घंटे अलर्ट मोड पर हैं, लेकिन यहाँ बिल्कुल ही कुछ नहीं दिख रहा है कि प्रशासन गायब है यहाँ से।
कोई देखने तक नहीं आया सुबह का यहाँ हमको। और हम यहाँ सरपंच के पास गए तो वो बोलते कि उनके घर वाले बोलते कि वो यहाँ पे है ही नहीं, बाहर गए। अब ये देखिए हमारे हालात।
देखिए ग्रामवासियों का हालात को देखते हुए सरपंच साहब ने ये स्टेटमेंट दिया है कि यहाँ पे सरपंच साहब भी घर पे नहीं है। और ये देख लो अवैध रूप से ये नज़ारा आपको बता रहा हूँ मैं, ये पानी का रोक इसके कारण बंद हो गया है।